ओम शांति। आप सबको स्वागत है आज के तीन जुलाई की ईश्वर वरदान में, जहाँ परमपिता परमात्मा हमें चॉइस देते हैं। या तो हम अपने आप को आत्मिक वृत्ति वृत्ति मतलब एटीट्यूड, या तो हम आत्मिक दृष्टि के द्वारा अपने आप को देखें, अपने आप को हर दिन उस अनुसार चलाएँ, या तो फिर हम दैहिक दृष्टि और दैहिक वृत्ति के द्वारा अपना जीवन बिताएँ। दोनों में अंतर क्या है, इसको हम थोड़ी देर में समझेंगे। तो परमपिता परमात्मा ने वरदान की हेडिंग में हमें कहा है, आत्मिक वृत्ति दृष्टि से दुख के नाम निशान को समाप्त करने वाले। आत्मिक वृत्ति दृष्टि से दुख के नाम निशान को समाप्त करने वाले सदा सुखदायी भव। अगर जीवन में सुख होगा, मन में सुखमय संकल्प होंगे, अपने बारे में अगर हमारे स्व के प्रति सुखमय संकल्प होंगे, हमारी जो चेतना है, हमारी जो पहचान है, वो आत्मिक दृष्टि अनुसार और वृत्ति अनुसार होगी, तो ऑटोमेटिकली हम औरों को भी सुख ही देंगे और इसलिए हम सुखदायी बन जाएँगे। तो विस्तार में चलें। ब्राह्मणों का संसार भी न्यारा है तो दृष्टि वृत्ति सब न्यारी है। ब्राह्मण कौन हुए? ब्राह्मण वो हुए जो ब्रह्मा को फॉलो करते हैं और ब्रह्मा को जानते हैं। अब ब्रह्मा कौन हुए? ब्रह्मा जो शब्द है, आप कह सकते हैं हिंदी या संस्कृत में ब्रह्मा कहा जाता है, और इंग्लिश में अगर आप कहें तो एडम कहा जाता है। तो ब्रह्मा को फॉलो करना मतलब एडम को फॉलो करना कहा भी जाता है। कई शास्त्रों में लिखा भी गया है कि परमात्मा ने या खुदा ने, अल्लाह ने या भगवान ने या गॉड फादर ने जब एडम को बनाया था तो उन्होंने अपने ही दृष्टिकोण, अपने ही नज़र से बनाया था। अब भगवान का तो कोई शरीर तो है नहीं, उनका कोई फिजिकल मेल या फीमेल बॉडी तो है नहीं, तो उन्होंने ज़रूर आत्मिक दृष्टि से ही एडम की आत्मा को रचा होगा या क्रिएट किया होगा। तो एडम को या ब्रह्मा को आत्मिक ज्ञान था। उसी तरीके से परमात्मा भी कहते हैं कि जो चलते फिरते आत्मिक दृष्टि, आत्मिक वृत्ति, वृत्ति मतलब एटीट्यूड और दृष्टि मतलब विजन में रहते हैं, उनके पास दुख का नाम निशान नहीं रह सकता, क्योंकि दुख होता है शरीर भान से। अब दिन भर अगर हम अपने शरीर को ही देखें, शरीर को ही हम स्व की पहचान मारें, या हम औरों को देख करके उदास हो जाएं कि किसी के पास में ज़्यादा धन है, किसी के पास में ज़्यादा खूबसूरती है, चाहे दुनिया वाले जो भी सोचें, लेकिन अगर मैंने अपने आप को आत्मिक दृष्टि से समझना शुरू किया और जो शरीर है जो कि कुछ लिमिटेड समय के लिए मेरे पास है, जिसको मुझे छोड़ के जाना ही पड़ेगा, कहा भी जाता है ना, ना कुछ लेके आए थे ना कुछ लेके जाएंगे, तो ये लेके आने जाने वाली जो शक्ति है वो आप आत्मा है, मैं आत्मा हूँ। लेकिन जब हम अपने आप को शरीर समझना शुरू करते हैं और शरीर के अनुसार हम औरों से रिस्पेक्ट और उसे प्रेम और उसे खुशी और उसे अपने बारे में अच्छा सुनना चाहते हैं, तो वो चीज़ हमें हमेशा के लिए नहीं मिलती है। आप इमेजिन करें कुछ देर के लिए, अगर एक माँ अपनी बेटी को बचपन से ही उसके शरीर की खूबसूरती, शरीर की लुक्स के ऊपर ही ज़्यादा ध्यान दे और कहे कि बेटी तुम बहुत सुंदर हो, तो वो व्यक्ति, वो जो आत्मा है अपने आप को शरीर समझ करके जब बड़ी होगी तो उसकी सारा फोकस अगर उसकी सुंदरता पर रहा तो अपने आप को वो सौंदर्य के अनुसार ही पेश करेगी और के सामने। मतलब कि और लोग भी वो जो अंदर उसका जो मन है, उसकी जो बुद्धि है, उसके जो संस्कार हैं, जो कि आत्मा की शक्तियां हैं, उसको ना जान करके उसके दैहिक स्वरूप या उसके बाहरी स्वरूप से ही उसको पहचानेंगे। अब वही आत्मा जिसका शरीर अब पुराना होने वाला है, तीस साल की उम्र में, चालीस साल की उम्र में जब वो शरीर पुराना होना शुरू हो जाएगा, तो उस समय उसकी सेल्फ रिस्पेक्ट या कहें आत्मबल या आत्मविश्वास घटना शुरू हो जाएगा। कहते तो हम हैं आत्मबल या आत्मविश्वास, लेकिन दैहिक बल के ऊपर जब जीते हैं तो हमारे अंदर छोटी-छोटी प्रॉब्लम्स जैसे कि डिप्रेशन होना, लो कॉन्फिडेंस होना, लो सेल्फ एस्टीम होना शुरू हो जाता है, क्योंकि शरीर तो पुराना होना ही है, लेकिन हम आत्माएं कभी पुरानी होती नहीं हैं। हमारे अंदर अगर अच्छे गुण हैं, नम्रता है, धैर्यता है, पवित्रता है, सादगी है, ये सारे जो गुण हैं ये कभी पुराने नहीं होते। लेकिन हमारी ये जो बाहरी दैहिक जो स्वरूप है, ये जो स्किन है, ये किसी न किसी दिन पुरानी हो जाएगी। तो आप खुद ही डिसाइड करिए कि आप अपने आप को आत्मा समझ करके चलना चाहते हैं कि शरीर समझ के लंबा चलना चाहते हैं। और फिर परमात्मा कहते हैं अगर शरीर भान को भूलकर आत्मिक स्वरूप में रहते हैं तो सदा सुख ही सुख है। फिर मेरा किसी से कोई कंपटीशन नहीं, मुझे किसी से अपने शरीर के अनुसार कोई तुलना नहीं करनी है, मुझे अपने आप को गुणों के अनुसार देखना है। अब आपके सामने ही अगर दो एग्जाम्पल रख दिए जाएं, एक है मदर टेरेसा और एक कोई भी आप एक्ट्रेस पकड़ लीजिए, तो आपको मदर टेरेसा और वो जो दूसरी एक्ट्रेस है उन दोनों के बीच में से आपको कौन ज़्यादा सुंदर लगेगा? अगर आप ये चीज़ अपने आप से पूछते हैं तो आप आत्मा के ऊपर ज़्यादा ध्यान देंगे, लेकिन अगर आप शरीर के हिसाब से सोचते हैं तो फिर आप वो एक्ट्रेस के अनुसार। लेकिन अगर आपको सुख, शांति और खुशी चाहिए तो आप मदर टेरेसा के पास या उनके साथ जुड़ने की सोचेंगे। बात यही आती है, डिफरेंस इतना ही आ जाता है कि हम दैहिक दृष्टि से देख रहे हैं कि आत्मिक दृष्टि से। तो आप किस प्रकार से अपने आप को जीवन भर रखना चाहते हैं, किस अनुसार आप जीवन में चलना चाहते हैं, वही डिसाइड करेगा, वही निर्णय करेगा कि आप खुश कितना रह पाएंगे, कितने समय आप खुश रह सकते हैं, कितने समय आप अपने साथ खुश रह सकते हैं। तो उनका सुखमय जीवन सुखदाई बन जाता है क्योंकि वो आत्मिक स्वरूप में रहते हैं। वे सदा सुख की शैया पर सोते हैं और सुख स्वरूप रहते हैं। सुख स्वरूप मतलब वो ना अपने आप की तुलना किसी से करते हैं, जिस कारण उनको किसी से ईर्ष्या हो या उनको अपने अंदर एक ऐसी फीलिंग हो जिससे कि उनको लगे कि हम अच्छे नहीं हैं या हम आगे बढ़ नहीं सकते हैं जीवन में, मेरे से बहुत अच्छे लोग हैं, चाहे स्वरूप में दिखने में, चाहे धन दौलत में, चाहे फिजिकल प्राप्तियों में, लेकिन जो आत्मिक प्राप्तियों को ज़्यादा देखता है व्यक्ति, उसके लिए ये सारी चीज़ें मान्य नहीं रखती हैं। वो सदा खुश रहते हैं, अंदर से संतुष्ट, अपने आप से संतुष्ट, और फिर औरों को भी वो इसी दृष्टि से देखते हैं जिस कारण औरों को उनके साथ ईर्ष्या नहीं होती, औरों को उनके साथ में नफरत या घृणा नहीं होती, जिसको हम एनवी कहते हैं। तो आप अगर खुद आत्मिक दृष्टि में रहेंगे तो औरों को भी आप सुख दे पाएंगे। चॉइस आपके हाथ में है। और अगर आप जानना चाहते हैं ये दोनों दृष्टियाँ कौन सी हैं, ये दोनों एटीट्यूड्स या वृत्तियाँ कौन सी हैं, उसके लिए आप आकर के ब्रह्मा कुमारी इसमें सेवन डेज का कोर्स कर सकते हैं। इसी के साथ ओम शांति।